हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं RS Aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है, एक्सरसाइज है three A, factorisation of polynomials chapter का नाम है और इस एक्सरसाइज का अभी हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जिसमें कि हमें करना है फैक्टराइजेशन। फैक्टराइजेशन करना है इस पॉलिनोमियल का जो आपके सामने है। पहले पहल आपको ब्रैकेट को सॉल्व करना होगा, फिर जो दो पेयर यहाँ से मिलेंगे आपको वो तोड़ना है, एक आपने इसके साथ लिखना है, एक आपने इसके साथ लिखना है, और फिर फैक्टराइजेशन का काम आसान हो जाएगा। देखिए कैसे, ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर की जगह मैंने ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर लिखा। एक्स को ए एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको ए एक्स क्यूब मिलता है। एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स मिलेगा, प्लस ए। जब ब्रैकेट सॉल्व करते हो तो जो बाहर ब्रैकेट के होगा, चाहे राइट हैंड साइड में ब्रैकेट के या फिर लेफ्ट हैंड साइड में ब्रैकेट के, वो आपको मल्टीप्लाई करना है। अगर वो मल्टीप्लाई है तो अंदर के सभी, सभी टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो x को ए एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो ए एक्स क्यूब आया, x को एक वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो x आया, ए का ए आ गया। अब यहाँ पर आपने कॉमन लेना है, वो क्या आ रहा है, ए और एक्स दोनों भी अंदर है, जो छोटी पावर है वो लेनी है। यहाँ पे ए की पावर वन है तो ए कॉमन होगा। एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब में एक्स स्क्वायर छोटी पावर वाला है तो इसलिए एक्स स्क्वायर कॉमन आएगा। ए स्क्वायर में से ए कॉमन लेंगे तो ए बचा, एक्स स्क्वायर तो बाहर निकल ही चुका है। Is that clear? अगर आप इसे सोल्व करके देखें तो जो कॉमन निकालते हैं वो ही आपको डिवाइड करना होता है। ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर के अंदर से हमने ए एक्स स्क्वायर कॉमन निकाला है, एक्स स्क्वायर तो कट गया और सिर्फ ए बचा, तो तब यहाँ पर ए आया है। अगली टर्म के अंदर ए एक्स क्यूब के अंदर से आपने ए एक्स स्क्वायर कॉमन निकालना है, ए से ए कट गया और एक्स क्यूब में से एक्स स्क्वायर हटा देंगे तो एक्स बचेगा। थ्री माइनस टू पावर इस तरीके से मिलती है, ठीक है। थ्री माइनस टू एक्स की पावर वन जो कि ये है, तो यहाँ एक्स बचा। ये तो वैसे ही ए एक्स, ए प्लस एक्स के रूप में है तो वन मैंने कॉमन ले लिया और ए प्लस एक्स ये दूसरी ब्रैकेट के अंदर आ गया। अब ए प्लस एक्स कॉमन आएगा तो आपको मिलता है इसके अंदर से ए एक्स स्क्वायर और इसके अंदर से प्लस का वन। अगर आप जो वेरिएबल है एक्स वाई जेड जो भी होता है आप वो पहले लिखना चाहें तो एक्स प्लस ए लिख करके और ये आप आंसर कर दीजिए। ये आपका आंसर हो गया, सॉल्यूशन हो गया है। फैक्टराइजेशन इसका ये हुआ, दो फैक्टर आए हैं इसके, एक एक्स प्लस ए, एक a x square plus one. Is that clear? Hope so आपको अच्छे से समझ में आ गया है। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो आपने करना है कमेंट।
वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, और अगर नहीं और अगर कर दिया है तो thank you very much. Share कीजिए अपने दोस्तों से ताकि वो भी इससे फ़ायदा ले सके। कमेंट के लिए मैं आपको कह चुका हूँ, बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलेगा, साथ ही साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो thank you student for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे next solution. Always have a great time, bye.